Welcome back learners, LearnBrainLawacademy में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। मैं आपका दोस्त जीवन और आप सभी ठीक होंगे ये मेरी उम्मीद है। आप सभी के लिए एक छोटी सी न्यूज़ है कि Chaudhary Charan Singh university B L L B first semester के एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आ चुका है। जिन बच्चों ने दिसंबर 2023 के अंदर एग्ज़ाम दिए थे वह स्टूडेंट्स अपने रिज़ल्ट को देख सकते हैं। दूसरा ही सेमेस्टर तीन के जिन्होंने एग्ज़ाम दिए थे उनके भी रिज़ल्ट आ गए हैं। सेमेस्टर वन LLB के एग्ज़ाम अभी आने हैं, की डिटेल अभी आनी है जो अभी आई नहीं है, तो उसके लिए इंतज़ार कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं समय ना बर्बाद करते हुए। आज का टॉपिक है चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, सब्जेक्ट है Contract सेकंड है और सब्जेक्ट कोड है इसका K-2004। इसका टाइटल है specific contract and law of partnership. Student, इसके, इसके अंदर हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो करेंगे कि Partnership क्या होती है, उसके क्या नेचर होते हैं, एक Partnership और एक कंपनी में क्या फ़र्क है, इन सब चीज़ों को जानेंगे और इस तरीके से सीरीज़ में जानेंगे और आपके सिलेबस के हिसाब से इसको मैं आपको पूरी तरीके से डिफ़ाइन करूँगा और आगे की आने वाली क्लासेस में इसी सीरीज़ में ही मैं आपको क्लासेस करवाऊँगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे बने रहें और अपनी कंसिस्टेंसी दिखाए रहें। चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं Contract to Chaudhary Charan Singh university detailed syllabus. उसके बाद पहला पॉइंट है Partnership. हम जानेंगे कि मीनिंग ऑफ Partnership क्या होती है, उसके नेचर्स क्या होते हैं, एसेंशियल क्या होते हैं। एसेंशियल के अंदर हम ये जानेंगे कि एग्रीमेंट उसके अंदर क्या होता है, दो पर्सन जब आपस में जुड़ते हैं तो क्या होता है, क्या ये सभी बिजनेसों के लिए ज़रूरी है, इसके अंदर प्रॉफिट किस तरीके से सेट होता है वो भी जानेंगे, क्या एक म्यूचुअल एजेंसी है। फिर हम जानेंगे इसके अंदर की नेचर ऑफ Partnership, Partnership का क्या नेचर होता है। फिर डिफरेंस जानेंगे हम इसके अंदर कि Partnership और कंपनी में क्या फ़र्क है। फिर जानेंगे हम इसके अंदर कि Partnership और को ओनरशिप क्या होती है। फिर जानेंगे Partnership और हिंदू जॉइंट फैमिली जिसे HUF कहते हैं।
इसके बाद आएंगे हम, उसके बाद जानेंगे इसके अंदर कि mutual relation between the partners क्या होते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम इस आज की इसके सिलेबस के अंदर जानने वाले हैं, ताकि आप एग्ज़ाम में एक अच्छे मार्क्स और आपको टॉपिक की पूरी डिटेल जानकारी हो कि आपको उस अपने सेमेस्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ना है। किसी भी तरीके की समस्या होने पर स्क्रीन पे हमारा नंबर आ रहा है 9289322897। अगर वीडियो समझ में आ रही हो और उस वीडियो में कुछ भी कंफ्यूजन लग रहा हो तो हिचकिचाइएगा नहीं, हम आपकी मदद के लिए हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप का लिंक है, हमारी वेबसाइट्स का लिंक है, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ का लिंक है। आपको जैसी सहूलियत लगे हमें वहाँ कमेंट करके बताएं। हम जितनी जल्द हो सके आपकी समस्या का समाधान और उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो लेकर आएंगे। जब तक आपको समझ में नहीं आएगा तब तक हम कोशिश यही करेंगे कि आपको समझाने की, हर तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आप एग्ज़ाम तक प्रॉपर प्रिपरेशन कर लें। चलिए आगे देखते हैं। आगे हम पढ़ेंगे इसके अंदर राइट ऑफ पार्टनर्स पढ़ेंगे। फिर हम पार्टनर्स के बाद पढ़ेंगे इसके अंदर ड्यूटी ऑफ पार्टनर्स की क्या होती है, क्या ड्यूटी एब्सोल्यूट होती है या क्वालिफाइड होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट में हम समझेंगे कि अथॉरिटी ऑफ पार्टनर किसे कहते हैं या relation of partner toward the third party क्या होती है। इसके अंदर भी हम जानेंगे कि एक्सप्रेस अथॉरिटी क्या होती है, इम्पाइल्ड अथॉरिटी क्या होती है। फिर हम जानेंगे कि पार्टनर्स की जो अथॉरिटी है वो इमरजेंसी में क्या होती है। फिर उस नेक्स्ट पॉइंट में हम ये भी जानेंगे कि होल्डिंग आउट किसे कहते हैं, डॉक्ट्राइन ऑफ होल्डिंग आउट की एसेंशियल भी जानेंगे और रिप्रेजेंटेशन भी जानेंगे। Contract 2ND SEMESTER 2 के अंदर इतना कुछ है पढ़ने के लिए, लेकिन जो हमारे लर्नर्स हैं जो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हैं उनको कभी-कभी ये, ये कन्फ्यूज़न होता है कि सिलेबस तो पता है लेकिन पढ़ना क्या है, कैसे पढ़ना है। क्योंकि स्टूडेंट ज़िंदगी में कोई भी हो, सब्जेक्ट हो या कुछ और भी हो, कंसिस्टेंसी, एक फ्लो का फॉर्मेट, जे ग्राफ, की तरह काम करना, मतलब नीचे से लेकर फिर धीरे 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 ऊपर बढ़ना, ये ग्रोथ का एक प्रोसेस है। अगर कोई इनिशियल पॉइंट से लेकर जंप करके सीधा ऊपर की या फिर टॉप तक पहुंचने की कोशिश करता है, शॉर्टकट्स लेता है, तो शॉर्ट टाइम में वो शायद कामयाब हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये कामयाब होना पॉसिबल नहीं है। और आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं उस दौर में शॉर्टकट्स के लिए बहुत ही कम जगह है। मैं जीनियसों की बात नहीं करता हूँ, मैं नॉर्मल फैमिली से, और आप भी, मैं मानता हूँ कि हमारे जो लर्नर्स हैं वो भी seventy to eighty percent normal family से होंगे। हम ये कहते हैं कि कंसिस्टेंसी बनाई रखिए, आप बहुत ही जल्द अपनी लाइफ में ग्रोथ करेंगे। कंसिस्टेंसी के बगैर ये पॉसिबल नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। अगला हम इसके अंदर पढ़ेंगे एक्सेप्शन पढ़ेंगे कि एक्सेप्शन क्या होती है, एक डिसीज पार्टनर्स और एक इंसॉल्वेंट पार्टनर में क्या डिफरेंस है। हम ये भी जानेंगे कि पोजीशन ऑफ माइनर पार्टनर्स किसे कहते हैं, उस माइनर पार्टनर्स के राइट क्या है, अगर वो पार्टनर अडॉप्टेड है तो क्या होगा। फिर हम ये देखेंगे कि Partnership के अंदर जो अटेनिंग मेजोरिटी होती है या माइनर्स की जो लाइबिलिटी होती है वो किस तरीके से आती है। फिर एंड में हम इस पॉइंट के अंदर ये जानेंगे कि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, कि फर्म का समापन कैसे होता है। जब एक फर्म नहीं चल पाती तो उसका समापन या उसको डिसॉल्व, उसको बंद किस तरीके से किया जाता है। उसमें भी हमें जानेंगे कि मोड ऑफ डिसोल्यूशन क्या होते हैं, कि किस तरीके से हम डिसोल्यूशन करके अपनी फर्म को बंद कर देते हैं। ये भी जानना का मतलब बनता है। ऐसा ही नहीं कि आज एक फर्म ओपन करी, बनाई, कंपनी बनाई, काम करना शुरू किया, कल समझ में नहीं आई, हमने बंद कर दिया। ऐसा नहीं हो सकता। जिस प्रोसेस से कंपनी ओपन होती है, गवर्नमेंट में रजिस्टर्ड होती है, जीएसटी नंबर आता है, पैन नंबर आता है, इनकम टैक्स रिटर्न भरी जाती है, आईसी कोड लगाया जाता है, एक्सरसाइज का काम होता है, डे टू डे एक्टिविटीज़ की जाती है, ऑडिट किया जाता है। तो एक प्रोसेस से ओपन होती है, सारी प्रोसेस फॉलो करनी है। लेकिन जब हम एक फर्म बंद करते हैं तो भी एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है। तो उसी को हम मोड ऑफ डिसोल्यूशन में जानेंगे कि हम अपनी फर्म को या Partnership फर्म को या किसी भी अदर फर्म को जिससे हम बिजनेस करते हैं या कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, उसको हम किस तरीके से बंद करते हैं, चाहे वो एग्रीमेंट के थ्रू हो सकती है। हम ये भी जानेंगे कि क्या हो कंपलसरी डिसोल्यूशन क्या होगा, कौन-कौन सी सर्टेन कंटीजेंसी है जो डिसोल्यूशन का कारण बनती है। हम ये भी जान सकते हैं कि क्या नोटिस के ज़रिए भी Partnership को हम डिसॉल्व किया जा सकता है, क्या कोर्ट के थ्रू भी डिसोल्यूशन ऑफ Partnership हो सकती है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम जानेंगे इस सब्जेक्ट, इस सिलेबस के अंदर। फिर हमें वो जानेंगे कि क्या ग्राउंड्स होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में हम जानेंगे कि liability of act after dissolution क्या होता है। फिर पब्लिक नोटिस का क्या काम हुआ इसके अंदर। फिर फर्म का रजिस्ट्रेशन से क्या इफ़ेक्ट होंगे या नॉन रजिस्ट्रेशन से क्या होगा। इफ़ेक्ट ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन भी पढ़ेंगे कि इससे क्या होगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको डिटेल से समझने के लिए मौका मिलेगा अगर आप हमारी क्लास में कंसिस्टेंसी अपनी बनाए रखेंगे। किसी भी तरीके की समस्या होने के लिए स्क्रीन पे नंबर है 9289322897। डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप का लिंक है। हमने अपनी साइट का एक लिंक भी दे रखा है छोटा सा, जिसके अंदर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स चेक कर सकते हैं। उसके सॉल्यूशन भी वहाँ, वहाँ जाके आप ईज़िली अपने सॉल्यूशन डाउनलोड कर सकते हैं, आपने क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर डाउनलोड कर सकते हैं और स्टडी मटेरियल भी आपको अवेलेबल कराएँगे। उसके लिए आपको हमारी क्लास में बने रहना पड़ेगा। कंटेंट बहुत है, बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट है। हमारी कोशिश रहेगी कि कंटेंट को इम्प्रूव किया जाए ताकि आपको चीज़ों को समझने में बहुत अच्छा लगे, आप ईज़िली कंडक्ट कर पाएँ और अपने एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएँ। चलिए इस टॉपिक के बाद हम अगले पॉइंट पर डिस्कस करेंगे कि अगला पॉइंट क्या है। तो मैं चलिए बता देता हूँ आपको कि अगला पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं contract of sale, agreement to sell, essential उसकी क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। तो चलिए अब इसको डिस्कस करते हैं। हम डिस्कस करने वाले थे contract of sale. Contract of sale के अंदर हम जानेंगे कि सेल किसे कहते हैं, एब्सोल्यूट सेल और एग्रीमेंट टू सेल या कंडीशनल सेल में हम फ़र्क जानेंगे। हम जानेंगे इसके अंदर की एसेंशियल है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल के क्या होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो दो पर्सन के मध्य होता है, चाहे वो सेलर्स हो या बायर्स हो, तो इनका भी होना बहुत ज़रूरी है। सब्जेक्ट मैटर डिपेंड करता है, ट्रांसफ़र ऑफ ओनरशिप डिपेंड करती है और डिपेंड करता है प्राइस। तो ये सारे के सारे एसेंशियल होते हैं इसके, हम इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। आगे हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर कि mode of determination of price, कि प्राइस को किस तरीके डिटरमिनेट किया जाता है। हम राइट्स एंड ड्यूटीज़ पढ़ेंगे सेलर्स की और बायर्स की। हम पढ़ेंगे कि क्या कंडीशन होती है, क्या वारंटी होती है, किस तरीके की कंडीशंस होती है, कितने प्रकार की वारंटीज होती हैं, express condition, express Warranty, implied condition, implied warranty, तो ये सारी की सारी चीज़ें ना हम ना डिस्कस करने वाले हैं क्लास के अंदर। तो क्लास के अंदर सभी चीज़ें डिस्कस होंगी और आपको समझ में आएंगी जब आप क्लास में बने रहेंगे। बहुत जल्द मैं क्लास की टाइमिंग दे दूंगा, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको किसी भी तरीके का फ़िलहाल तो कोई किसी तरीके का आपको पे नहीं करना है। सारी की सारी क्लासेस हमारे यूट्यूब पे अवेलेबल है, फ्री है, आप वहाँ से पढ़िए। किसी भी तरीके की समस्या आने पर आप हमें व्हाट्सएप पे कमेंट कर सकते हैं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या-क्या परेशानी आपको आ रही है, नेक्स्ट टॉपिक पे आपको क्या नहीं समझ में आया। आप हमें डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक है, वहाँ कमेंट करके बता सकते हैं। आप हमें यूट्यूब पर कमेंट करके बता सकते हैं। अपनी हर चीज़ जो आपको नहीं समझ में आ रही वो हमारे को इसलिए बताइए बिना किसी हिचकिचाहट के। मेरी कोशिश यही है कि सबका फ़ायदा हो, सबका विकास हो, आपको मोटी मोटी फीस ना देनी पड़े। अगला ऑप्शन है हमारे पास, ऑप्शन अवेलेबल है बायर्स के लिए कि किस तरीके से बीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होता है सेलर के बीच। फिर हम पढ़ेंगे इसके अंदर कॉपिटव इम्पिटर एंड एग्जम्पशन पढ़ेंगे, इसकी हम पढ़ेंगे इसके बाद एग्जम्पशन कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल और एग्रीमेंट टू सेल के अंदर क्या-क्या हमारे को एक्सेप्शंस होती हैं, क्या-क्या एक्सेप्शन हैं, किस तरीके से हम उसका यूज़ कर सकते हैं। चलिए आगे का टॉपिक को डिस्कस करते हैं। लास्ट पॉइंट है हमारा जिसको हमने डिस्कस करना है कॉन्ट्रैक्ट सेकंड के अंदर, subject code K two two zero zero six, Chaudhary Charan Singh university second semester है ये। इसके अंदर हम अपना जो लास्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं कॉन्ट्रैक्ट के अंदर वो है transfer of title, passing property in goods. तो हम ये जानेंगे सबसे पहले कि हमारे को जानना है बहुत ज़रूरी है कि स्पेसिफिक गुड्स होते क्या हैं और अनसर्टेन गुड्स होते क्या हैं, इसके बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। फिर हम जानेंगे इसके अंदर कि ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी क्या स्पेसिफिक कौन सा सेक्शन है। हम रूल जानेंगे प्रॉपर्टी ऑफ ट्रांसफ़र के, एक स्पेसिफिक गुड्स के डिलीवरी हो गया। फिर हम जानेंगे कि नोटिस टू बायर कैसे देते हैं, क्या रूल है उसके लिए। हम जानेंगे इसके अंदर कि transfer of property ascertain of future goods, future में होने वाले गुड्स के लिए हम कैसे काम करें। Transfer of title nominee quad, ये भी जानेंगे। हम जानेंगे एक्सेप्शन कि क्या क्या एक्सेप्शन है इसकी। हम जानेंगे इसके अंदर right to unpaid seller against the goods and buyers. फिर जानेंगे कि क्या जो सेलर्स की क्या अगर सेलर्स की क्या राइट्स हैं अगेंस्ट बायर, और ऐसे ही हम जानेंगे कि बायर्स के क्या राइट्स हैं against the seller. Unpaid seller किसे कहते हैं ये भी हमें जानना है। हमें जानना है हम जानेंगे रेमेडीज़ जानेंगे ब्रीच ऑफ Contract की, कि कब ये Contract ब्रीच हो जाता है या खारिज हो जाता है तो हम उसका किस तरीके से उसकी रेमेडीज़ और क्या उपाय हैं, रेमेडीज़ को उपाय बोलते हैं। सेलर के केस में क्या रेमेडीज़ हमें मिलती हैं, बायर के केस में हमें क्या रेमेडीज़ मिलती हैं। फिर जानेंगे इसके अंदर कि, कि दोनों को क्या रेमेडीज़ मिलती है। अगला टॉपिक हम फिर इसके अंदर डिस्कस करेंगे Contract of indemnity. Contract of indemnity के अंदर हम जानेंगे कि क्या मीनिंग होती है, पार्टी का Contract में इंडेमनिटी का क्या योगदान है। हम जानेंगे क्या एसेंशियल है इंडेमनिटी के, राइट टू इंडेमनिटी होल्डर का क्या है, Contract ऑफ गारंटी का क्या मतलब है इसके अंदर, नंबर ऑफ Contracts देखेंगे कि कितने होते हैं। फिर हम जानेंगे इसके अंदर कि फीचर्स क्या होते हैं Contract ऑफ गारंटी के। फिर जानेंगे इसके एसेंशियल्स क्या होते हैं। फिर लायबिलिटी ऑफ श्योरिटी के ऊपर बात करेंगे हम लोग, कंटिन्यू गारंटी के ऊपर बात करने वाले हैं, discharge of surety from liability के ऊपर बात करने वाले हैं कि लाइट ऑफ श्योरिटी होती क्या है, इसकी क्या अगेंस्ट प्रिंसिपल है, क्या क्रेडिटर है, क्या को सिक्योरिटी है, ये सब डिस्कस करने वाले हैं हम क्लास के अंदर। ये आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा इतना बड़ा सिलेबस, आपको डिटेल्ड में इतना बड़ा सिलेबस यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है, अभी तक शायद किसी ने डाला ना हो, तो मेरी आइडियाज़ में है, अगर है तो कोई मुझे कमेंट करके ज़रूर लिंक दीजिएगा, मैं ज़रूर उसको एक बार रीड करने की या उसको एग्जामिन या उसको चेक करने की कोशिश करूँगा। आगे बढ़ेंगे बेलमेंट, मीनिंग ऑफ बेलमेंट के बारे में जानेंगे, पार्टी इन बेलमेंट जानेंगे, एसेंशियल ऑफ बेलमेंट जानेंगे कि एसेंशियल क्या है बेलमेंट्स की। उसके बाद हम जानेंगे ड्यूटी ऑफ बेली क्या क्या होती है, बेली क्या होती है, बेली की क्या ड्यूटीज़ होती है, क्या राइट्स होते हैं बेली के, ये सारी की सारी चीज़ें हम क्लास के अंदर जानने वाले हैं। इसके अंदर हम जानने वाले हैं कि प्लेज क्या होता है, मीनिंग ऑफ प्लेज जानेंगे, एसेंशियल ऑफ प्लेज जानेंगे, राइट ऑफ प्लेज, प्लेजी और पॉनिंग की जानेंगे, एजेंसी किसे कहते हैं, एजेंसी के बारे में जानेंगे, प्रिंसिपल एजेंट के बारे में जानेंगे, Mode of creation of agency के बारे में जानेंगे, kind of agency, kind of agent के बारे में जानेंगे, जानेंगे हम उनके फैक्टर जानेंगे, ब्रोकर क्या होते हैं वो जानेंगे, एक्विशनर क्या होते हैं वो जानेंगे, डील क्रीड एजेंट किसे कहते हैं ये भी हम जानेंगे, अदर टाइप ऑफ एजेंट जानेंगे कि, कि उसके अलावा कौन कौन से एजेंट होते हैं, यूनिवर्सल एजेंट भी होते हैं, स्पेसिफिक स्पेसिफिक एजेंट भी होते हैं, टर्मिनेशन ऑफ एजेंसी ये जानेंगे कि किस तरीके से एक एजेंसी को टर्मिनेट किया जाता है बाय एक्ट के द्वारा, बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ के द्वारा। तो इतना कुछ है सीखने के लिए, आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए कंटेंट भरा पड़ा है, एकदम जेन्युइन कंटेंट लेके आऊँगा आपके लिए। बस आपको एक काम करना है, आपको चैनल पे बना रहना है हमारी रेगुलर अपडेट के लिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन है, अब आपको पता है उसमें क्या करना है, मुझे आपको बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आपको अपने प्रेजेंट वहाँ देनी है। आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आपको लाइक करना है, कमेंट भी करने हैं ताकि पता चले कि आपकी अटेंडेंस लगी है उससे। और मैं आपको एग्ज़ाम तक पूरी प्रिपरेशन करा दूंगा, चाहे हमारे लर्नर्स अभी से देखना स्टार्ट कर रहे हों या फ्यूचर में देखेंगे, कंसिस्टेंसी बनाए रखिएगा। मैं इस पूरे सिलेबस को, पूरे डिटेल सिलेबस को अपनी प्लेलिस्ट के अंदर एक डिटेल्ड फॉर्मेट में सेट करके रखूँगा ताकि आपको किसी भी तरीके की परेशानी ना हो, ना हो और इधर उधर भटकने की ज़रूरत ना पड़े। किसी भी तरीके क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, सब LearnBrain की लॉ अकेडमी के चैनल पे, we are in LearnBrain law academy के चैनल पे आपको ईजिली मिलेगा। कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं आपके कमेंट का जल्द से जल्द रिप्लाई दूंगा। बस चैनल पे बने रहें, कंसिस्टेंसी बनाए रखें, अदरवाइज़ जो सोएगा वो खोएगा। चलिए हमारे लर्नर्स जो हैं समझ गए होंगे, हमें भीड़ नहीं चाहिए, हमें जेन्युइन लर्नर्स चाहिए जो वाकई में पढ़ना चाहते हैं। चलिए समय न बर्बाद करते हैं, आगे की क्लास में हम फिर मिलेंगे आपको, तब तक के लिए धन्यवाद।
आज का सफ़र यहीं तक था, आज की वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। आपसे फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तक के लिए धन्यवाद, दिल की गहराई से धन्यवाद। मन लगा के पढ़ते रहिए, समस्या आने पर समाधान के लिए स्क्रीन पे तो आपको नंबर पता ही है, इतना बताने के बाद नंबर तो याद हो ही गया होगा, nine two eight nine three double two eight nine seven, उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे।